अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं homemade Spongy rasgulla की रेसिपी। जैसा कि स्क्रीन में आप अज्जा देख चुके हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक बड़ा पैन, उसमें डालेंगे डेढ़ लीटर दूध। दूध हमें फ्रेश लेना है, फ्रेश मिल्क और full cream milk होना चाहिए, डिब्बे वाला दूध नहीं होना चाहिए। और इसको बॉयल करने के लिए हम छोड़ देंगे। और प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अब हमारे दूध में बॉयल आ चुका है, तो अब हम इसमें डालेंगे वाइट सिरका। टू table spoon मैंने सिरका लिया है और उसमें two table spoon water add किया है। आप चाहें तो लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हमने दूध को कर्ड करना है, यानी कि दूध को फाड़ना है। जब दूध हमारा फट जाएगा तो उसे हम पनीर हासिल करेंगे और पनीर से हम रसगुल्ले बनाएंगे।
शुरू हो गया।
तो दूध हमारा कर्डल हो चुका है। देखें दूध अलहदा हो चुका है और पानी अलहदा हो चुका है।
आप देख सकते हो, नज़र आ रही है आपको? उत्ते करके है ना।
अब हम एक कपड़ा लेंगे मलमल का और एक छन्ना लेंगे और छन्ने में मैंने कपड़ा लगा दिया है। तो उसमें हम डालेंगे ये तमाम अज्जा और पानी को अलहदा करेंगे और पनीर को अलहदा कर लेंगे। और वो जो पानी से निकाला है हमने उसको हम वेस्ट कर देंगे और इसमें सिंपल पानी डाल के अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि सिरके का जो सारा फ्लेवर है वो निकल जाए। तो अब इस इसे एक हम पोटली की शक्ल में तैयार कर लेंगे और इस पोटली को हम टाइटली बंद कर देंगे और इसको एक छन्ने में रख देंगे ताकि इसका पानी रिंस हो जाए। आधा घंटा लगा है कि हमारा पनीर बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें को, कोई भी मॉइस्चर नहीं रहा, ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है। तो अब हम इसे सॉफ्ट हैंड से मसलेंगे या गूंदेंगे। तो इसको हम बिल्कुल नरम मुलायम कर लेंगे, सॉफ्ट फॉर्म में ले आएंगे। दो से तीन मिनट इसको सॉफ्ट हैंड के साथ मसलेंगे।
और जब हमारा पनीर मुलायम सॉफ्ट हो जाए तो इसका मतलब है हमारा पनीर रेडी हो चुका है रसगुल्ले बनाने के लिए। इसके लिए कुछ टिप्स की ज़रूरत होती है। एक तो हमारे पास जो मिल्क हो, full cream milk हो। दूसरा ये कि जब हम इस चीज़, इस पनीर को मसलें, सॉफ्ट हैंड से मसलें और इसको तब तक मसलें जब तक कि ये बिल्कुल नरम और मुलायम ना हो जाए, हमारे हाथों में ऑयल आना ना शुरू हो जाए। देखिए अब हमारा पनीर बिल्कुल रेडी होने के लिए तैयार है।
अभी तो अभी चलनी है आगे भाई जी। चलो।
अब हम इसकी बॉल्स बनाएंगे, ऐसे पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे।
एक दो रसगुल्ले वहाँ बना के ते फिर बना लांगे, ठीक है।
और बॉल बनाना शुरू करेंगे।
इसको इस तरह से
देखें बॉल हमारी कितनी मुलायम सॉफ्ट बनी है।
दो तीन बनावांगे।
इसी तरह से वन बाय वन सारी बॉल्स बना लेंगे।
इसमें हम ये डालेंगे। ओ हो हो गलत हो गया, नहीं पानी डाला
और पैन में हम डालेंगे वन cup sugar और इसमें थ्री कप जाएगा वाटर। वन कप मैंने शुगर ली है और थ्री कप मैंने वाटर के डाले हैं इसमें। और इसको बॉयल आने तक वेट करेंगे इसका हम। बॉयल आ चुका है, अब इसमें रसगुल्ले डाल देंगे और फाइव टू टेन मिनट्स के लिए इनको इसमें पकाएंगे और तब तक वेट करेंगे जब तक ये साइज़ में डबल नहीं हो जाते।
छोड़ देंगे, ये अपने ही इसमें बड़े होते जाएंगे। ये देखें उत्ते करके वो हाल हो के थे लुक के बह गए।
हमारे rasgulla देखो पक रहे हैं। तो अब इसमें वनीला केवड़ा वाटर और गुलाब
अब मैं इसमें डालूँगी one table spoon rose water and one table spoon kewra water. ये मैंने फ्लेवर के लिए डाला है।
अब इसको फिर
आप चाहें तो इलायची भी डाल सकते हैं, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
अब हम इनको
तो अब rasgulle हमारे रेडी हो चुके हैं प्रिपरेशन के लिए।
डिश आउट करेंगे।
देखें कितने Spongy rasgulla पककर तैयार हुए हैं। आप दो घंटे के लिए इन्हें फ्रिज में रखें और बाद में सर्व करें। And thanks for watching my video.